कलाम साब कहते थे सपने वो नहीं होते जम नीन में देखते हैं बलकि सपने वो होते जमें नीन नहीं आने देते कलाम साब ने पांच बाते से बताई थी और कहा था कि हर व्यक्ति को उठने के जश्ट बात ये पांच बाते अपने आप से बोलना चाहिए दोस्तों गोर करने वाली बात है कि मैं सबसे अच्छा हूँ यानि इस पुरी दुनिया में दूर दूर तक मेरे comparison में कोई नहीं है अभी एक गेहरी सांस लेकर अपने आप से कहिए कि मैं सबसे अच्छा हूँ अब कई लोग के मन में सवाल आ रहा होगा कि मैं सबसे अच्छा केसे हो सकता हूँ कई लोग मुसे अच्छा अच्छा बेटे हैं याँ पर मैं तो उनके सामने कुछ भी नहीं हूँ दोस्तों आपके एक्शन डिपेंड करते हैं आपकी ठिंकिंग पर कि आप क्या सोचते हैं और आप क्या मानते हैं तो आपको यह मानना होगा कि मैं सबसे अच्छा हूँ अगर आप हर सुब उठने के बाद अपने आप से ये बात कहते हो कि मैं सबसे अच्छा हूँ और अगर इस बात का आपने मान लिया तेक दिन ये सा जरूर आएगा जब आप सबसे अच्छे होंगे दोस्तों दूसरी बात जो कि हर सब उठने के बाद आपको अपने आपसे कहनी है वो ये है कि मैं यह कर सकता हूँ दोस्तों हर इनसान की जिन्दगी में एक सपना होता है लेकिन आते से ज़्यादा इसे लोग होते हैं जोन सपनों को पूरा ही नहीं कर पाते और उसका सिर्फ एक ही रिजन है कि वो खुद पर विश्वास नहीं कर पाते तो अपने आप पर विश्वास करिए और हर सुब उटने के बाद अपने आप से कहिए कि मैं यहाँ कर सकता हूँ तीसरी बात जो हर सुब अपने आप से कहिनी है कि भगवान हमेशा मेरे साथ है दोस्तों हर इनसन के साथ जब भी कोई बूरी गटना होती है तो उसके मूँ से सिर्फ एक ही बात निकलती है कि इसा मेरे साथ ही क्यों हुआ भगवान ने इसा मेरे साथ ही क्यों किया दोस्तों भगवान पर विश्वास बनाए रखें कि आपको लगता है कि भगवान किसी साथ बुरा कर सकते हैं भगवान जो कुछ भी हमारे साथ करते हैं उसमें किसी ने किसी का भला जरूर होता है हो सकता है उसमें हमारा भला ना हो लेकिन हमारी वज़े से किसी दूसरे का भला चरूर हो सकता है इसलिए भगवान पर हमेशा विश्वास बनाय रखें और अपने आप से कहें कि भगवान हमेशा मेरे साथ है चोती बात जो अपने आप से कहीनी है कि मैं एक विजेता हूँ आदे से जादा लोग हारे हुए है और जब भी जिन्दगी में हार जाते है तो वो हारा हुआ ही मानते है कभी अपने आप से नहीं कहते कि मैं एक विजेता हूँ जरा मान कर तो देखो कि मैं एक विजेता हूँ जैसे ही आप अपने आप से बात कहोगे कि मैं एक विजेता हूँ आपके actions जो होंगे वो winner के जैसे होंगे ना कि एक loser की तरह तो ज़रा सोचिए कि आपके actions winner की तरह होंगे तो क्या आप एक winner नहीं है दोस्तो पांचवी बात अपने आप से जो कहिना है वो है कि आज का दिन मेरा दिन है आज तक जो भी हुआ सो हुआ लेकिन आज का दिन मेरा दिन है इस दिन को मैं अपनी जिंदगी का सबसे बेश्ट दिन बनाऊंगा अगर आज भी आपने वही किया है जो कल तक आप करते आए थे तो आज भी आप उतना ही मिलेगा जितना कि आपको कल तक मिलता है आपकी सक्सेश डिपेंड करती है कि आप हर रोज क्या काम करते है और जो भी आप काम करते हैं उस काम को कितने अच्छे तरीके से करते हैं तो हर सुबह उटने के बाद अपने आपसे कहिए कि आज का दिन मेरा दिन है और इस दिन को मैं अपनी जिंदेगी का सबसे बेस्ट दिन बनाऊंगा चलिए दोस्तों पांचों वातों को एक साथ देख लेते हैं जो आपको सुबह उठकर अपने आपसे बोलना है मैं सब सच्छा हूँ मैं यह कर सकता हूँ भगवान हमेशा मेरे साथ है मैं एक विजेता हूँ और आज का दिन मेरा दिन है दोस्तों अगर आप एसे और भी वीडियोज चाहते हैं तो मारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें मैं आपसे मिलूँगा अगले वीडियो में जै हिन जै भारत